मेरी प्यारी बैनों और प्यारे भाईयों आपका इस सभा में बहुत-बहुत स्वागत कैप्टन अमरिंदर सिंग जी श्री नव्जोग सिदू जी श्री राजा बारिंग जी श्री मती आशा कुमारी जी श्री मनप्रीत बादल जी श्री विजेंदर सिंगला जी श्री राना सोजी जी श्री गुर्प्रीत कंगर जी श्री हरीश चौधरी जी श्री लाल सिंग जी श्री राइंदर सिंग जी आप सब का भी इस सभा में बहुत-बहुत स्वागत तो बेनों और भाईओं सबसे पहले तो बोले इफ्ञान याँ यहां आकर मुझे बहुत खुशी हुई मेरा करवाला पंजाबी है हर मुसीबत दा सामना उन्हाने मुस्कुरान देवे किता मैं पंजाब जब पंजाबियारी धर्ती ते पंजाबी कौम मुस्सलाम कर दिया पंजाबी कौम हर मुश्किल दा सामना डटके कर दिया ते सदा खुश रहके चरदी कलाविच रेंदी है अब मैंने अपनी पंजाबी शुआफ कर दी पूरा भासन इंदी में दूंगी सुना है कल प्रदान मंत्री जी आये थे और सुना है कि इसी मैदान में उनकी मीटिंग लगी और ये भी सुना कि उनके जूटों के सिलसिला के सिलसिले का जवाब भटिंडा के आसमानों ने दे दिया क्योंकि चाहे अंधी हो तुफान हो चाहे मौसम क्लावडी हो लेकिन इनकी सच्चाई अब देश की जनता के रेडार पर आ चुकी है आपके सामने तमाम प्रचार करते हैं जूट कहते हैं बड़ी बड़ी बाते करते हैं बड़े बड़े वादे करते हैं अगर आप इनका प्रचार सुने और माने आपको लगेगा कि इस देश में सतर सालों से कोई विकास नहीं हुआ कि सिरफ पात सालों में सारा विकास हो चुका लेकिन आप भटिंडा के वासी हैं भटिंडा सबसे बड़ा मिसाल है कि 70 सालों में इस देश का कितना विकास हुआ ये उद्योगों का केंडर है फर्टिलाइजर, सिमेन, हर्मल पावर, टेकस्टाइल का केंडर है कपास और गेहूं की सबसे बड़ी मार्केट है दूद उच्पादन का केंडर है आर्मी की कंटून्वेंट है यहां और ये सारा विकास इन से पहले हुआ शायद इनका खुद का रेडर सबसे पहले अपने वच्चनों पे होना चाहिए 2014 में इन्हों ने आप से कहा कि 15 लाख रुपए आपके खातों में डालेंगे किसी के खाते में 15 लाख रुपए आए आए, नहीं आए कहा था कि किसानों की आए दुगनी होगी आपकी आए दुगनी हुई कहा था कि महंगाई को घटाएंगे क्या महंगाई घटी आपको कहा था कि नौ जवानों के लिए हर साल दो क्रोर रोजगार बनाए जाएंगे क्या बने नहीं बने मैं और भाईयों इनकी नोट बंदी की एक नीती से पचास लाख रोजगार घटे इनके शासन में चौबिस लाख सरकारी रोजगार खाली पड़े हैं ना आपको पंद्रा लाख रुपे मिले ना किसानों की आम बनी बखनी हुई ना किसी के लिए रोजगार बना बलकि देश भर में घूमते हुए जो किसान मुझसे मिलता है वो पीरा में दूब रहा होता है आज कर्द की वज़े से बारा हजार किसानों ने आत्महत्या की हैं इनके शासन में बारा हजार किसानों ने आत्महत्या की किसान को उपज का दाम नहीं मिला किसान को भीज और खाट समय पे नहीं मिली देश भर से जब किसान पैदल दिल ली आया हजारों की तादाग में पंजाब के किसान आए उत्तर प्रदेश के आए महराश्च के आए मध्य प्रदेश के आए राजिस्थान के आए और उन्होंने सिर्फ एक चीज़ मंगी कि प्रदान मंतरी महोदय अपने आली शान बंगले से निकल कर पाँच मिनट का समय उन्हें दे देते ताकि उनकी समस्याओं की सुनवाई होती लेकिन प्रदान मंतरी जी इतने व्यफ़ है कि हजारों की तादाद में जो किसान अपने पाँपे च्छाने बनाकर पैदा लाए उनसे मिलने के लिए प्रदान मंतरी जी ने पाँच मिनट का समय नहीं निकाला प्रदान मंतरी जी अमेरिका घूमाएं वहाँ उबामा जी से गले लग गए जापान चले गए धोल बजाएं वहाँ अफरीका गए यूरोप गए जिस देश का नाम लीजिए चीन गए पाकिस्तान भी गए पाकिस्तान में बिर्यानी भी खा के आए लेकिन अपने ही सांसदीच शेत्र में वारा नसी में एक भी गरीब परिवार एक भी किसान के घर नहीं गए एक भी किसान से हाल चाल नहीं पूछी ये नहीं पूछा कि आप अपना गुजारा कैसे कर रहे हैं नोट बंदी से इन्होंने आपको परिशान किया आप से कहा कि आप अपनी देश भट्ती दिखाईए और दुनिया भर का काला धन देश में वापस आ जाएगा सच्चाई क्या हुई एक भी रुप्या वापस नहीं आया आप परिशान हुए आपके साथ कतारों में एक भी भाजपा का नेता नहीं खड़ा हुआ एक भी अमीर उद्योग पती खड़ा नहीं हुआ सिर्फ एक नेता खड़ा हुआ था राहुल गांधी और जब वो नेता आपके साथ कंदे से कंदे मिलाकर आपकी मुसीबतों में आपके साथ खड़ा रहा तब भाजपा के नेताओं ने उनका मजा कुड़ाया यही हालात है इनकी लेकिन यह कोई नई बात नहीं है इनके जूटों का जो सिल्सिला है यह बहुत पुराना सिल्सिला है जब पूरा पंजब आज़ादी की लगाई लर रहा था तो इनके RSS के लोग इनके RSS के लोग अंग्रेजों की चंचा गिरी कर रहे थी कभी लए नहीं आज़ादी की लराई में पंजब ना हिंदू ना मुसल्मान है पंजब जी ले गुरूं के नाम है आपकी जो धर्ती है वो हमेशा गुरुओं के नाम जी है अगर गुरु गरंड साहब को पंजब से जोड़ा किया तो पंजब की आत्मा चली जाएगी इन्ही के साथियों ने अपने राजनित कलाब के लिए अपने वोटों को बटोरने के लिए गुरू गरंट साहब का निरादर किया आपने खुद ये देखा बाबा नानक ने तेरा तेरा तोला सर्बत का भला बोला और इन्हों ने अपने साथियों के साथ सिर्फ मेरा मेरा बोला शुरू से सिर्फ मेरा मेरा बोला जो सरकार इस लोग तंतर में जनता के लिए होनी चाहिए उस सरकार को इन्होंने तमाम माफियाओं को सौप दिया भू माफिया, रेट माफिया, शराब माफिया और ट्रंस्पोर्ट माफिया को सौपा इनके शासंकाल में जनता की आवाज नहीं सुनी गई जनता की तीरी दर तीरी बरबाद हुई है आपको नकारा गया, देश के किसान को, पंजाब के किसान को नकारा गया और नकारते वक्त, आपको दबाते वक्त, आपको परिशान करते वक्त हमेशा इनका जूटा प्रचार चलता रहा आज भी आप टीवी देखेंगे या अखबार खोलेंगे तो इनके चेहरे दिखेंगे और बड़ी बड़ी बाते दिखेंगे आपको कभी कहते हैं कि बिजली की बिल पे तलवार मारी तो कभी कहते हैं कि कोई और बड़ी उपलबडी कर ली बहुत विकास कर लिया किसान बहुत खुशाल हो गया लेकिन सरासर जूट कहते हैं आज अगर पंजाब चिट्टा के वज़े से तड़प रहा है तो ये इनी की सरकारों की बदौलत है मेरे भाई राहु गांदी जी ने ये मुद्दा तब उठाया जब किसी और की हिम्मत नहीं थी इस मुद्दे को उठाने की जब वो पंजाब आए और उन्होंने ये बात कही तो इन्होंने तमाम उनके बारे में खलत चीज़ें बोली लेकिन राहु जी ने सचाई कही थी क्योंकि राहु जी की राजनीती और कॉंग्रिस की राजनीती सचाई की राजनीती है आपको गुमराख करने की राजनीती नहीं है अगर कोई समस्या है आपके प्रदेश में तो उसको उखाडने की राजनीती है उसको छिपाने की राजनीती नहीं है इसलिए इस चुनाओं के लिए आप बहुत ध्यान से बहुत जिम्मेदारी से सोचिए कौन सी पार्टी आपके सामने कैसा संदेश लाती है कौन सी पार्टी आपके सामने कौन सी घोशना कर रही है जो नेता आपके सामने मंच पे बैठे है चाए मैं हूँ, चाए अमरिंदर सिंग जी हूँ, सिद्दू जी हूँ, कोई भी नेता जो आपके सामने मंच में बैठा है, हम सब को बनाने वाले आप है, सचाई ये है, सचाई ये है कि लोग तंत्र में आपकी शक्ती सबसे बड़ी शक्ती है, लोग तंत्र में भारत देश में किसी भी नेता से बढ़ाव, किसी भी नेता से महत्वपून, किसी भी नेता से मजबूत जनता है, और इसी को लोग तंत्र कहते हैं, लोक तंत्र का मतलब है आपकी शक्ति आपके हातों में रहनी चाहिए लोक तंत्र का मतलब है कि आपको गुमराह करके जूटे प्रचार करके आपको तबाह करके आपके प्रदेश को मफ्याओं को सोपके कोई आगे नहीं भरना चाहिए आपको सबक सिखाना चाहिए इने कि आप सचाई को देख रहे हैं आप जागरुक बन गए हैं आप अपनी भलाई चाहते हैं और आप हम सब नेताओं को सिखाईए आप सब नेताओं से पूछिए कि आपके लिए क्या करने जा रहे हैं आपके सामने आकर तमाम फिजूर की बातों को करने का कोई मतलब नहीं है आपके सामने जो नेता आए चाए कितना भी बड़ा हो चाए देश का प्रधान मंत्री नहो वो आपको बताए कि आपके लिए क्या किया है उसने और क्या करने जा रहा है यही सची राजनीती है और इसलिए मैं आपको बतना चाहती हूँ कि Congress Party ने इस जुनाओं में एक ऐसा घोशना पत्र बनाया है जिसके लिए राहुल जी ने दिगज नेताओं को देज भर में भेजा राहुल जी ने उनसे कहा कि मैं आपकी आवाज नहीं मानता हूँ मैं जानना चाहता हूँ कि जनता की क्या आवाज है किसानों से मिलिए उनसे पूछिए कि उनको क्या चाहिए हम उनके लिए क्या कर सकते हैं नौजवानों से मिलिये, नौजवानों से पूछिये, हम आप के लिए क्या कर सकते हैं, महिलाओं से मिलिये, महिलाओं से पूछिये, आप की मजबूती के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो एक साल के कारी के बार, देश भर में, जन जन से चर्चा करने के बार, कॉंग्रिस ने एक करीब परिवार को 72,000 रुपै साल आना सरकार देगी जब ये योजना बनाई गई तो राहुल जी ने पूर जित मंत्रियों से कहा कि देखिए जनता को बहुत जूट बोला गया है पाथ सालों से जनता परिशान है जनता को वादा किया था भाज़ अपाने कि 15,000,000 रुपै उ वादा खोकला निकला मैं कोई खोकला वादा नहीं करना चाहता उन्होंने कहा आप जाच करिये असलियत क्या है सच्चाई क्या है सरकार अगर गरीब परिवारों को पैसा देना चाहे तो कितने पैसे दे सकती है तो वृत मंत्रियों ने पूरी तरे से जाच की और उन्होंन जब ये ग्योजना की कॉंग्रिस में तब भाजप्पा के बड़े बड़े मेताओं ने क्या कहा ये भी सुन लेजिए उन्होंने कहा कि देश में इस ग्योजना के लिए पैसे नहीं है अर्थ व्यवस्था में पैसे नहीं है राहुल जी ने उनसे पूछा अगर गरीबों और किसानों के लिए पैसे नहीं है तो बताईए आपने बड़े बड़े ओज्योगपतियों के पाथ सौपचास हजार क्रोर रुपे इन पाथ सालों में कैसे बक्स दिये कैसे कर्द माफ़ किये कोई जबाब नहीं आता बेनों और भाईों क्योंकि कोई जबाब नहीं है ये सरकार सिर्फ बड़े ओज्योगपतियों के लिए चलाई गए है आपको मालम है कि आपकी जो किसान दीमा ली जाती है हर महीने आपसे उस किसान दीमा से बड़े बड़े उद्योग पतियों के दस हजार क्रोर रुपे का फाइदा हुआ है दस हजार क्लोर रुपे का फाइदा आपकी किसान बीमा से बड़े बड़े अध्योग पत्यों का हुआ और जब आप पत्य आई जब आपके खेतों का नुकसान हुआ तब आपने कभी ये बीमा के पैसे नहीं देखे यही असलियत है इस सरकार की जब कांग्रेस पार्टी ने कहा कि किसानों के कर्द माफ किये जाएंगे तब भी उन्होंने कहा कि पैसे नहीं है इसके लिए मज़ा कुराया लेकिन आपने खुद अपने प्रदेश में देखा है और जहां हमारी सरकारे आई मध्यप्रदेश 36 गार और लाजिस्तान में आपने खुद देखा कि मातर तीन दिनों में कर्द माफ होने शुरू हुए जैसे गरीब परिवारों के लिए कांग्रेस पार्टी ने नियाए की योजना बनाई है जिसके तहेत आपको 72,000 रुपे सालाना मिलेंगे उसी तरह से नौजवानों के लिए भी कई योजनाए हैं नौजवानों के रोजगार के लिए सबसे पहले कांग्रेस ने घोशित किया है कि जो 24 लाग सरकारी रोजगार खाली पड़े हैं उन्हें एक साल के अंदर अंदर अगले साल के मार्श के महीने तक भरवाया जाएगा कांग्रेस पार्टी ने ये भी घोशना की है कि 10 लाग ग्रामी इंस्तर पे रोजगार बनाए जाएंगे और ये भी घोशना की है कि अगर कोई नौजवान अपना कारोबार शुरू करना चाहे तो तीन सालों के लिए कोई भी पर्मिट और कोई भी पर्मिशन की ज़रूरत नहीं होगी कि सरकार उस नौजवान को पूरी तने से मजबूत बनाएगी कि अगर उस नौजवान के कारोबार से रोजगार बने तो जितने रोजगार बनेंगे उतने उतना ही कम टैक्स उस कारोबार पर लगाया जाएगा जो छोटे उद्योग पती और दुकानदार जी एस्टी से तरस्त और परिशान है उनके लिए कांग्रिस ने खास क्या गोशना की है कि जी एस्टी को सरल बनाया जाएगा एक ही सरल टैक्स होगी आज सिती ये है कि किसी भी दुकानदार से पूछे तो वो कहेंगे कि अगर एक चीज एक वस्पर भी बेचना पड़े तो उसकी कड़ाई की अलग जी एस्टी उसके धागे की अलग जी एस्टी उसके रंग की अलग जी एस्टी उसकी सिलाई की अलग जी एस्टी और उसके कपड़े की अलग जी एस्टी लगती है इस उल्जन और इस परिशानी से तमाम कारोबार बंद हुए हैं तमाम दुकाने बंद हुई हैं नोट बंदी और GST से जिस तरह आपके पाउ पर कुलहडी मारी उस तरह शायब किसी सरकार किसी सरकार ने आपको परिशान नहीं किया होगा इसलिए कॉंग्रिस इस परेशानी को समझते हुए और पहचानते हुए आपको मजबूत बनाना चाहती है और एक सलन जी एस्टी बनाना चाहती है मेरी बैनों के लिए 33% आरक्षन संसद में होगा इसके जरिये जो हमारी समझ जाएं है जो महिलाओं की आवाज है वो संसद में ठीक तरे से उठेगी बच्चों की शिक्षा के लिए बारवी तक सरकारी पाथशालाओं में मुफ्त शिक्षा मिलेगी और हस्पतालों में सरकारी हस्पतालों में जाच और चिकित्सा मुफ्त में मिलेगी ऐसी तमामी और जनाये हैं किसान भाईयों और बेहनों के लिए भी एक अलग बज़िट बनेगी इस अलग बज़िट के द्वारा आपको हर साल ये बतायाग जाएगा कि आपके लिए कितना खर्चा जाएगा कौन सी योजनाओं में जाएगा किस तरह से सरकार उन योजनाओं को सफल बनाएगी हर डिस्ट्रिक्ट में फूट पार्च बनाने की उमीद है हमारी ताकि आपकी उपज सीधी देश की बाजारों से जुड़ जाएगी ताकि आपको आपकी उपज का दाम अपने ही एक शेत्र में मिले इस तरह से तमाम योजनाओं हैं जो हमारे घोशना पत्र में है और मैं आपसे आग्रे करना चाहती हूँ कि आप घोशना पत्र को पढ़िए क्योंकि ये चुनाओं जो हैं बहुत महत्वपूर्ण है ये हमारे देश को बचाने का चुनाओं है हमारे लोक कंत्र को बचाने का चुनाओ है एक ऐसी सरकार को शिकस्त देने का चुनाओ है जिसने आपकी आवाज सिर्फ सुनी नहीं लेकिन आपकी आवाज को दबाने की कोशिश की है अपने आपको देश भग्र कहके तमाम देशवासियों को देश द्रोही कहते हैं मैं उत्तर प्रदेश में एक अध्यापिका से मिली जो अपने वेतन के लिए प्रदर्शन करने गई और उसको पीटा गया जेल में डाला गया और उन पर देश द्रोही का कानून लगाया गया क्योंकि अपने अधिकारों की मां करने की हिम्मत हुई उनमे ये लोगतंत्र है बेहनों और भाईयों आपके अधिकार आपकी शक्ती है आपके अधिकार आपकी हिम्मत है आपको दबाने की हिम्मत किसी भी सरकार में नहीं होनी चाहिए और ये सबक मैं जानती हूँ कि इस चुनाओं में आप भाजपा और उनके सहीयोगईयों को पूरी तर्य से सिखाने वाले हैं राजा वारिंग जी यूट कॉंग्रेस में होते थे जहां उन्होंने बहुत प्रगती शील कारिक किये एक मजबूत उमीद्वार हैं एक सचे राज देता हैं जो आपके लिए दिन ग्राप एक करके आपके प्रती समर्पित रहेंगे इनके हाथ मजबूत करके कॉंग्रेस पार्टी को एक बार फिर केंडर में स्थापित करके आप अपने भविश्यों को मजबूत बनाएंगे आप अपने देश अपने प्रदेश को और भी मजबूत बनाएंगे अपने बच्चों के अपनी अगली पीरी के लिए इस चुनाओं में आप अपना वोट दीजिए जो पीरियां बरबाद हुई हैं उन पीरियों को बचाने के लिए आगे वाली पीरियों को मलबूत बनाने के लिए अपना वोट दीजिए कॉंग्रेस पार्टी को भारी से भारी वहुमत से जिता कर देश और पंजाब को एक बार फिर उसी रास्ते पे लाईए जिस रास्ते से आपका पूरी तरह से विकास हो आप सब को बहुत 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 धन्यवाद जैन